हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि gst portal पर सर्विस कोड और hsn code को कैसे ऐड किया जाता है। अगर आपके पहले से कोई ऐड है, उसमें को एडिट करना है तो हम कहाँ से ऐड करते हैं। अक्सर देखा गया है कि कई बार बिजनेस में हमारा नेचर चेंज हो जाता है बिजनेस का, तो हमें उससे रिलेटेड जो हमारे सर्विस है या फिर गुड्स है उससे रिलेटेड हमें यहाँ पर hsn code और सर्विस कोड यहाँ पे हमें अपडेट करने होते हैं gst portal पर। आइए तो देखते हैं वो कहाँ से ऐड होते हैं। सबसे पहले आप gst portal पर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद आप जाएंगे सर्विसेज में, सर्विसेज में जाएंगे registration में, उसके बाद आप जाएंगे amendment of registration non core field के अंदर। उसके बाद आप आएंगे गुड्स एंड सर्विसेज के टैब में। यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर आपको एक गुड्स का दिख जाएगा और सर्विस का। आपको गुड्स में आप मैक्सिमम पाँच hsn code ऐड कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप सर्विस में भी पाँच मैक्सिमम कोड ऐड कर सकते हैं। आइए सबसे पहले हम जैसे गुड्स का आपको ऐड करके दिखाते हैं। यहाँ पर मेरे को hsn code मालूम है तो hsn code लिख के यहाँ पे मैं डायरेक्ट इस पर क्लिक करके, ये देखिए मैंने अभी ऐड किया आपके सामने, यहाँ पे ऐड हो गया है। अगर मेरे को कोई डिलीट करना है ऐसे तो आप ऐसे डिलीट करके इसे डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आपको किसी का hsn code नहीं पता है तो आप यहाँ डायरेक्ट यहाँ से आप लिख के भी सर्च कर सकते हैं। आपको मान लो स्टील का आपको सर्च करना है तो आयरन और स्टील का यहाँ से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। आज जैसे अब आपने गुड्स के ऐड कर लिए हैं, आपने अब सर्विस वाले टाइम में जाएंगे, आपको सर्विस का ऐड करना है। जैसे मेरे को सपोर्ट सर्विस का डालना है, यहाँ पर सपोर्ट ऑन सर्विस का यहाँ पे मेरा आ गया है। आप मैक्सिमम दोनों में पाँच पाँच ऐड कर सकते हैं। अब ऐड करने के बाद इसे आप सेव करेंगे, सेव एंड कंटिन्यू। उसके बाद आप जाएंगे वेरिफिकेशन के टैब में, आप इसे वेरीफाई कर देंगे। इसे हम फिर क्लिक करेंगे, अपना प्लेस डालिएगा और आप इसे डीएससी और ईबीसी दोनों से वेरीफाई कर सकते हैं। फ़िलहाल यहाँ पे हम आपको ईबीसी से वेरीफाई करके दिखा रहे हैं। ये आपके रजिस्टर्ड phone number और mail id पे ओटीपी चला गया, वहाँ से किसी एक का ओटीपी डाल के इसे आप इसे वैलिडेट कर दीजिए। ओटीपी डालने के बाद इसे आप वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर दीजिएगा, वैलिडेट हो जाएगा। कुछ समय बाद आपके फ़ोन पर और mail id पर एआर नंबर आएगा जो आपने gst में अमेंड किया है, उसका स्टेटस आप कैसे चेक करेंगे वो आप उसके लिए आप जाएंगे सर्विसेज में, registration में, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे आएंगे। जो आपने अभी अमेंड किया है उसका आप जो आपके पास एआरएन आएगा फ़ोन पे या फिर mail id पे, उसको आप यहाँ पे एंटर करके यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपका उसका स्टेटस यहाँ पे शो हो जाएगा और आप सबमिशन पीरियड से भी इसे सर्च कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इत-, इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करें। Thank you.